Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacology का चैप्टर नंबर एट और उसका लेक्चर नंबर टू है ना, जिसके अंदर हम लोग पढ़ रहे थे Gastrointestinal ड्रग्स। तो आज हम लोग पढ़ने वाले anti emetics. Emetics और इमेसिस क्या होता है? वॉमिटिंग, है ना। हमको उल्टियां जो आती हैं उसको हम रोकना चाहते हैं। तो यहाँ पे कुछ टर्म्स है, पहले हम उसको समझ लें क्या टर्म्स है। बहुत आसान आसान टर्म्स है हमारे पास। क्या बोल रहा है? इमेसिस। इमेसिस का मतलब क्या होता है? वॉमिटिंग, ठीक है। Vomiting occur due to stimulation of the emetic centre. Emetic यानी कि वॉमिटिंग, इमेसिस का मतलब वॉमिटिंग, उल्टी, ठीक है। और ये वॉमिटिंग सेंटर होता कहां पे है? वेरी इंपॉर्टेंट, मेडुला ऑब्लांगेटा, याद रखेंगे इसको। जो हमारा वॉमिटिंग सेंटर है ब्रेन में पाया जाता है, मेडुला ऑब्लांगेटा वाले पार्ट में, है ना। फर्स्ट ईयर में पढ़ा होगा ब्रेन के बारे में डिटेल में। अब दो तरह की दवाइयां आती हैं, हमको उल्टी करवाई भी जाती है, जैसे पॉइजन वगैरह हो जाता है तो उल्टी करवाई जाती है, जैसे कि सारा जहर बाहर आ जाए, या जब हम लोग सफर वगैरह करते हैं या कुछ बीमारियां हो जाती हैं या कुछ तरह की हमें खास दवाइयां चलती हैं, जब वॉमिटिंग लगती है तो उसको रोकना भी जाता है। तो देखो इमेटिक्स वो दवाइयां हैं, these are the drugs used to evoke, evoke मतलब लेके आना वॉमिटिंग को, जो वॉमिटिंग को लेके आती हैं। Vomiting needs to be induced only when a undesirable substance poison has been ingested. Vomiting हमें तभी इंड्यूस करानी पड़ती है, लानी पड़ती है जब कोई अनडिजायरेबल सब्सटेंस पॉइजन वगैरह क्या कर लिया, इंजेस्ट कर लिया हो हम लोगों ने, खा लिया हो, ठीक है। क्या ये टर्म था अपने मतलब का है एंटीमेटिक। anti emetics क्या है? These are drug used to prevent और सप्रेस वॉमिटिंग। प्रिवेंट रोकना है या वॉमिटिंग को दबा देना है। अब अगेन इसमें भी पिछले वाले लेक्चर की तरह हमें थोड़ी सी प्रोसेस समझनी पड़ेगी क्लासिफिकेशन से पहले। ये हमारा ब्रेन का पार्ट मेडुला ऑब्लांगेटा, ठीक है ना। ये रहा हमारा वॉमिटिंग सेंटर। कौन कौन अब देखो इसके ऊपर आके एक्ट कर रहे हैं, ठीक है। एनटीएस इस पर कौन कौन करते हैं? Five H three H T three D two M one H one N K one receptor, ये सारे रिसेप्टर्स इसको क्या करते हैं? एक्टिवेट करते हैं। क्या होता है एनटीएस अभी देखेंगे हम लोग, ठीक है। तो एनटीएस न्यूक्लियस ट्रैक्टस सॉलिटेरियस। अब इसको याद रखने की जरूरत नहीं, सिर्फ एक बात बता रहा हूं मैं, क्यों ये बता रहा हूं, इसकी अगेन इसकी जरूरत पड़ेगी हमें क्लासिफिकेशन में। फिर जो ये वाला पार्ट है, ठीक है, इसको N K one, D two, five H T three, opioid mu, ये सारे रिसेप्टर्स हैं जो यहां पाए जाते हैं, ये एक्टिवेट होते हैं तो वॉमिटिंग सेंटर को एक्टिवेट कर देंगे, ठीक है। कोर्टेक्स, इस कोर्टेक्स जो होता है हमारा कोर्टेक्स वाला पार्ट, वहां smell, pain, sight, psychogenic stimuli, गंदी सी बदबू आ जाती है या पेन, कई बार बेहताशा पेन आता है तो वॉमिटिंग से हो जाती है हमें, ठीक है।
कान, मोशन ओटोटॉक्सिक ड्रग, हम लोग गोल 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 घूमते हैं कई बार, तो हमारा कान में क्या फ्लूइड गोल गोल घूमता है, उससे सेरेबलम, सेरेबलम से वॉमिटिंग सेंटर एक्टिवेट हो जाता है। अब यहां पर आए पेट की बात करें अगर हम लोग, तो पेट में हमारे पास फाइव एच टी ये वाले रिसेप्टर पाए जाते हैं, प्लस यहां पर ये जब यहां लग जाएगा तो five H T three receptor पाया जाता है। ये रिसेप्टर यहां एक्टिवेट करेगा ये एनटीएस को, एनटीएस वॉमिटिंग सेंटर को, यानी कि अल्टीमेटली घूम फिर के चाहे इधर से चले जाओ, ये हमारा वो आ गया ब्लड वेसल आ गया, ठीक है ना, घूम फिर के ब्लड वेसल में दिखा रखा है फाइव एच टी है, ठीक है, ये जाकर five H T cytotoxic drug है, लीवोडोपा है, या ये सारे ड्रग्स क्या करते हैं, घूम फिर के कहीं से भी चले जाओ तो वॉमिटिंग सेंटर हमारा एक्टिवेट होता है। पूरा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब क्यों मैंने इसको बताया, बताता हूं मैं। अब देखो यहां पर क्या है, एंटीकोलिनर्जिक तो ठीक है, और अब जैसे डी टू रिसेप्टर न्यूरोलेप्टिक्स आ गए, ये डी टू ब्लॉकर्स पे काम कर रहा है। अब डी टू क्या है, अब डी टू यहां पे समझ में आता है, अच्छा डी टू यहां पाए जाते हैं, ठीक है, बहुत डिटेल में नहीं जाना, फिर बता रहा हूं मैं, ठीक है, बहुत डिटेल में हमको नहीं जाना। डी टू क्या होते हैं अपने, डोपामाइन, इतना याद रख लो। फिर आगे आए अपने पास एच वन एन, देखो इसका रिसेप्टर बच गया, अब बदल गया, नॉट बच गया। पिछला जो हमने पढ़ा था लास्ट वाले लेक्चर में उसमें एच टू था, ये एच वन है। एच वन एंटी हिस्टामिनिक, फिर ये एन के वन रिसेप्टर्स हैं, फिर ये फाइव एच टी थ्री रिसेप्टर्स हैं। तो इसीलिए मैंने तुम लोगों को ये बताया यहाँ पर, इसका और कोई वजह नहीं था। जैसे ये एन के वन रिसेप्टर्स, ठीक है, five H T three receptor, five H T three receptor कई जगह पाए जा रहे हैं। ये इन रिसेप्टर्स पे जब एक्टिवेशन होता है, ठीक है, ये रिसेप्टर जब एक्टिवेट होते हैं तो वॉमिट कराते हैं। अगर इन रिसेप्टर को ही हम लोग ब्लॉक करवा दें दवाइयों की हेल्प से तो वॉमिटिंग नहीं आएगी। समझ में आई बात, क्लियर है? बस इतना समझ लो, बहुत ज्यादा हमें यहाँ पर डिटेल में नहीं जाना है। बाद बाकी यहाँ पर पिछले वाले में नहीं था, यहाँ मैंने सबके फुल फॉर्म यहाँ लिख दिए हैं, <clears throat> ठीक है, बहुत ज्यादा हमें यहाँ पर डिटेल में नहीं जाना, हमको फोकस करना है कहाँ, क्लासिफिकेशन में। क्लासिफिकेशन हमें अच्छे से समझ में आए, इसीलिए मैंने पिछले वाला डायग्राम यहाँ पे रखा था। क्लियर है? पिछले वाले डायग्राम को याद करने मत बैठ जाना। चलो, एंटीकोलिनर्जिक, न्यूरोलेप्टिक, साइको जो पढ़े थे हमने, एंटीसाइकोटिक ड्रग्स होते हैं, antihistaminic, prokinetic, five H T three antagonist receptor पे काम करेंगे, ये भी रिसेप्टर पे काम करेंगे। एडजुवेंट, एडजुवेंट होते हैं सहायक, मेन ड्रग में साथ साथ में जैसे डेक्सामेथासोन एक तरह क्या है, ये स्टेरॉइड है, तो ये क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। क्या करते हैं, हेल्प करते हैं, ठीक है। सब में से दो दो ड्रग याद कर लोगे और हम्म, ठीक है, और तो इसमें कुछ नहीं, ठीक है, आगे आते हैं। अब फार्माकोलॉजिकल एक्शन की बात कर लें हम लोग, तो एंटीकोलिनर्जिक के वही फार्माकोलॉजिकल एक्शन रहेंगे जो हमने पढ़े थे। चैप्टर टू लिख दिया मैंने यहाँ पर, <coughs> क्यों लिख दिया, चैप्टर टू में पढ़ा था हम लोगों ने। न्यूरोलेप्टिक एंटीसाइकोटिक होते हैं, कवर्ड इन चैप्टर फोर, ठीक है, अगर आएगा तो लिख देंगे। प्रोमीथाजीन एंटीहिस्टामिन है, ये कैसे होते हैं, antihistaminic and anticholinergic properties होती है इनकी, एंटीहिस्टामिनिक और एंटीकोलिनर्जिक प्रॉपर्टीज होती हैं, ठीक है। तो एंटीकोलिनर्जिक वाली प्रॉपर्टी यहाँ पे आ जाएंगी। Prokinetic drugs, these are drug which promote gastrointestinal transient transit. कहने का मतलब क्या है, पेट को जल्दी जल्दी खाली करवा देंगे। पेट जितना जल्दी खाली होगा तो जो चीज पेट के अंदर है ना उसी की वजह से वॉमिटिंग आती है कई बार, तो वो नहीं होगा। एंड स्पीड गैस्ट्रिक एम्प्टिंग, पेट जल्दी से खाली होता है by enhancing coordinated propulsive motility, है ना, जो पेट को धक्का मारने वाले अंदर ऐसे ऐसे करके प्रोपल्सिव, एक तरह से ऐसे मान लो ऐसे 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 धक्का लगता है खाने को, ये तो बहुत तेज कर रहा हूं, बहुत हल्का रहता है, ठीक है, धक्का लगता है, खाना आगे ढकेला जाता है। तो उस प्रोपल्सिव मोटिलिटी को इंक्रीज करते हैं, जैसे ही खाने को आगे धक्का लगता है और वो आगे जाते हैं। तो ये हमारी बॉडी के ऊपर इनके कुछ फार्माकोलॉजिकल एक्शन है। ये दो तीन पीछे वाले उठा लोगे, एक ये प्रोकाइनेटिक वाला याद रखोगे यहाँ पर, जो इसमें अलग सा आ गया, बाद बाकी तो पुराने वाले हैं तो उससे कोई ज्यादा खास फर्क नहीं पड़ता नहीं, जो यूनिक होता है हर किसी में उसको याद रखना ज्यादा जरूरी होता है, ठीक है। डोज सबकी जैसे मैंने बताई हर बार की तरह कि डोज सबकी क्या करोगे, दो दो सबकी याद करोगे, दो ही दो पहले। अब जैसे मैं बता दूं यहाँ पे तो हायोसिन और डाइक्लोमाइन दोनों ही इंपॉर्टेंट है, तो दोनों कर लोगे। यहाँ पर क्लोरप्रोमाजाइन, ठीक है, और यहाँ पर आ जाएगा तुम्हारा डोमपेरिडोन, सुना होगा तुम लोगों ने, मेटक्लोप्रामाइड, सीसाप्राइड, ठीक है, इसके अंदर प्रोमिथाजीन है और डाइफिनहाइड्रामाइन है, डॉक्सिलामाइन, ये याद कर लेना ज्यादा अच्छा रहेगा। मैक्लोजीन भी है एक, मैक्लिजेन के नाम से फेमस है। ऑन्डिस्ट्रॉन, ऑन्डिस्ट्रॉन बड़ा फेमस है वो उल्टी के लिए, ठीक है। और यहाँ पे डेक्सामिथासोन याद कर लोगे, इसमें कोई एक ले लोगे, ठीक है। यहाँ पर ये तीन तीन कर लेना, ये इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है, ये अमूमन बड़ा ही तेजी से, मतलब आजकल बड़ा ही कॉमनली इस्तेमाल होते हैं, इसलिए मैं इनको इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, ठीक है। देख लोगे अगर आप मेडिकल शॉप वगैरह में बैठते हो या थोड़ा बहुत जो, जो लोग बैठते हैं, जो लोग नहीं बैठते उनके लिए कोई बात नहीं, ठीक है। तो देखो हायोसिन, डाइक्लोमाइन, वही सेम तरीका अपना ड्रग का डोज थोड़ा सा देख लोगे। अच्छा, याद करने का तरीका क्या रखोगे तो कॉमन सा रहता है, बहुत ज्यादा जैसे ये वॉमिटिंग वाली है ना तो इसकी बहुत ज्यादा डोज नहीं होगी, एंटीबायोटिक डोज हैवी होती है, टेन से ट्वेंटी एम जी है ओरल, ठीक है। ये I am, ठीक है, पॉइंट टू से पॉइंट फोर है ये। Then आ जाओगे Metoclopramide ten M G children के डोमपेरिडोन टेन से फोर्टी एम जी है ना, डोमपेरिडोन की टैबलेट्स वगैरह आते हैं, कैप्सूल वगैरह आते हैं, ठीक है। ऑन्डेस्ट्रॉन बड़ा ही फेमस है, चार एम जी का आता है ये, एट एम जी आई दे रखा है। अच्छा, उसके केस में cisplatin and other highly emetogenic drug. Emetogenic drugs कौन से होते हैं, जैसे कैंसर और कीमोथेरेपी में चलते हैं, उस केस में हम एट एम जी देते हैं, अदरवाइज दो एम जी चार एम जी में नॉर्मली दिया जाता है ये, ठीक है ना। तो इस तरीके से खास खास लीवोसल्प्राइड ये बड़ा दिया जाता है, इंपॉर्टेंट आजकल एडवांस उसमें चल रहा है। Twenty M G T D S to seventy five M G B D S S R tablet, sustain release tablet, पढ़ा होगा ना फर्स्ट ईयर में सस्टेन रिलीज क्या होती है। तो सब नहीं, सबके फिर मैंने बताया, सबके दो दो याद करोगे, सारे याद रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। देन यहाँ पर Chemotherapy induce nausea and vomiting C I V I, ये क्या है? कीमोथेरेपी इंड्यूस्ड नॉइजिया वॉमिटिंग, ठीक है। और ये post operative nausea and vomiting, यानी कि पोस्ट ऑपरेटिव है ना, एनेस्थीसिया वगैरह दे दिया जाता है, उसके बाद जो नॉइजिया वॉमिटिंग होता है तो उस केस में ये दवा चलेगी और कीमोथेरेपी वाले केस में ये डोज चलेगा। तो बीमारी के हिसाब से, नॉर्मल बीमारी के हिसाब से अलग डोज है, तो कहीं ना कहीं अब जहाँ कीमोथेरेपी लिखा है, वरना अगर जैसे छोटी सी बात बताऊं मैं, जैसे कि ऑन्डेस्ट्रॉन है, अगर तुम ऑन्डेस्ट्रॉन को लिख दो टू एम जी, ठीक है, यहाँ पे एट एम जी लिखा है, टू एम जी भी गलत नहीं है, लेकिन वो बच्चे के लिए है। फोर एम जी गलत नहीं है, साधारण केस के लिए जब डायरिया वगैरह होता है ना और वॉमिटिंग वगैरह होती है तो फोर एम जी दवा चलती है, लेकिन ये एट एम जी स्पेशल केसेस में चल रही है। तो डोज सारी सही है, डिपेंड करता है डोज किसमें, तो बेटर है हर एक डोज के साथ अगर कंडीशन याद है तो अच्छी बात है, वरना डोज सारी सही मानी जाएंगी। बात समझ में आ रही है? तो बहुत ज्यादा उसके लिए परेशान नहीं होना है, क्योंकि सबकी डोज की हर कंडीशन को याद रख पाना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो जितना आराम से हो सके उतना याद करना है, भड़बड़ाना नहीं है, परेशान नहीं होना है। इंडिकेशन जितने भी वॉमिटिंग वाले हैं या किसी वजह से वॉमिटिंग होती है, एंटीमेटिक तो है ही है, गैस्ट्रोकाइनेटिक हो गया, डिस्पेप्सिया हो गया, गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज जीआरडी हो गया, नॉन स्पेसिफिक नॉइज वॉमिटिंग जिसका कोई कारण ही नहीं पता है, कीमोथेरेपी में होता ही है, वर्टिगो हो गया, मोशन सिकनेस जब चलते फिरते हैं जहाज वगैरह में, या Gastrointestinal मोटिलिटी डिसऑर्डर है ना, पोस्ट ऑपरेटिव नॉइज वॉमिटिंग, तमाम वो कंडीशंस जिन केसेस में चाहे ऑपरेशन का हो चाहे जो मर्जी हो ट्रीटमेंट दिया जा रहा हो, जिसके बाद नॉइजिया या वॉमिटिंग होती है, हम वहां पे इसका इस्तेमाल करते हैं। कॉन्ट्राइंडिकेशन कुछ खास नहीं है, हाइपर सेंसिटिविटी है, सीवियर सीएनएस डिप्रेशन किसी को है तो नहीं देंगे, और कोई इंसान कोमा में है तो कोशिश करेंगे उसको ये ना देंगे, कोमा में तो वॉमिटिंग उल्टी होने का चांस ही नहीं होता है, ठीक है। तो ये इसका पार्ट रहेगा यहाँ पर, क्लियर है। और ये लेक्चर भी हमारा यहाँ पर खत्म हो जाता है। और हमेशा की तरह पता ही है क्या करना है, पढ़ना है और रिवाइज करना। और किसी भी तरह की बेटा कोई प्रॉब्लम आ रही है, बहुत से बच्चे अब पढ़ाई स्टार्ट कर रहे हैं, यानी कि काफ़ी लेट पढ़ाई स्टार्ट कर रहे हैं, तो मेरे को डायरेक्ट कॉल कर लें, है ना। मेरे को आप लोग व्हाट्सएप मैसेज करते हो तो उसमें पूरा डिटेल क्लियरली बता नहीं पाता हूँ कि कैसे, उसमें बहुत सारी बातें बतानी होती हैं, बच्चे के बारे में समझना होता है क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है, कैसे पढ़ रहा है। तो डायरेक्ट मुझे कॉल कर लें, मुझको हिचकिचाएं नहीं, मुझसे बिल्कुल भी शर्माएं नहीं, ठीक है। As a counsellor, as a teacher, as a friend मुझे कॉल कर लें, ठीक है ना। कोई प्रॉब्लम है तो उसको मैं सॉल्व करने की कोशिश करूंगा, ठीक है ना। पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो, पास पक्का हो जाओगे। All the best.